दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर शंकर सिंह और आप सबका स्वागत करता हूं Dr Shanker Vet Virtual Classes में। पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा था dogs में तीन कॉमन स्किन डिजीज थी, जिसमें एक Scabies था या sarcoptic mange था, दूसरा फ्ली बाइट एलर्जी और तीसरा एटोपिक डर्मेटाइटिस या जो फूड एलर्जी से समस्या होती है स्किन की, उसका डायग्नोसिस कैसे करेंगे, तीनों को हम लोग क्लिनिकली कैसे डायग्नोस करेंगे, उस चीज़ को हम लोगों ने देखा था। आज इस वीडियो के माध्यम से हम चर्चा करेंगे कि जो sarcoptic mange है, जिसे Scabies कहा जाता है, कॉमन सा प्रॉब्लम है dogs में, इसका इलाज कैसे करना है। तो आपको जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया कि क्लिनिकली आपने डायग्नोस कर लिया, यानी पिनल पेडल रिफ्लेक्स वो दे रहा है, स्कूटिंग कर रहा है, अगर पिन्ना के मार्जिन पे आप उसको स्क्रैच कर रहे हैं और उसका डिस्ट्रीब्यूशन जो है स्किन लीजन का है, स्पेसिफिक एरिया में जो रहता है उस तरह से है, तो आपको उसका इलाज करना होगा। जो सबसे सस्ता और सबसे फर्स्ट चॉइस जिसे माना जाता है Scabies के लिए, उसके लिए इलाज के लिए आपको Ivermectin को सेलेक्ट करना चाहिए। Scabies ऐसा कहा जाता है सबसे इजी होता है ट्रीट करने के लिए और बड़े आसानी से इसे ट्रीट किया जा सकता है। तो Ivermectin आपको मार्केट में अवेलेबल है और बहुत ही सस्ता होता है। इसका जो डोज रेट होता है वो 200 माइक्रोग्राम, 200 माइक्रोग्राम ध्यान रखना होगा आपको, पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से देते हैं और हफ्ते में एक बार इसे इंजेक्शन के फॉर्म में अगर आपको लगाना है तो लगाना है। खाल के नीचे लगाते हैं, सबक्यूटेनियस फॉर्म में लगाते हैं, सबक्यूटेनियस रूट से लगाते हैं। तो 200 माइक्रोग्राम पर केजी बॉडी वेट के हिसाब से आप वीकली देंगे, कम से कम चार हफ्ते तक आपको देना चाहिए। सिर्फ एक बार इंजेक्शन लगाने से sarcoptic माइट बॉडी से कभी भी आउट नहीं होती है, क्योंकि जो ये Ivermectin है ये सिर्फ एडल्ट और डेवलपिंग स्टेज को मारता है, लेकिन जो एग्स होते हैं माइट के वो भी बॉडी के अंदर होते हैं और वो लगभग 10 दिन के बाद डेवलपिंग स्टेज में आते हैं या एडल्ट बनना स्टार्ट होता है उनका। तो अगर आपने एक शॉट लगाया Ivermectin का तो एडल्ट तो मर जाएंगे या जो डेवलपिंग स्टेज होंगे वो मर जाएंगे, लेकिन जो एग्स होंगे वो फर्दर जब डेवलप होंगे तो उन तब तक Ivermectin बॉडी से आउट हो जाता है। ज़्यादा मैक्सिमम बॉडी के अंदर इसका जो रिटेंशन है सात दिन का होता है, इसलिए हर सात दिन पे इसको रिपीट करना होता है। कम से कम तीन से चार शॉट आपको लगाना होता है।
ये टैबलेट फॉर्म में भी अवेलेबल है, टेन एम जी का टैबलेट आता है, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे नियोमैक के नाम से। आजकल डिस्पर्सेबल टैबलेट भी वेटनरी में भी आ गए हैं, ह्यूमन में भी आ गए हैं। इसका विशेष ध्यान रखना होता है कि आप दो महीने से कम के पपीज़ को ना लगाएं। टैबलेट में वेटनरी में सिर्फ दस ही एम जी का है, तो अगर आपका दस एम जी जो है वो लगभग पचास, लगभग क्या पचास किलो वज़न के लिए होता है। तो अगर मान लीजिए आपके पास कोई छोटा ब्रीड का डॉग है, चार किलो का है, पाँच किलो का है, तो वहाँ पे समस्या आने लगती है टैबलेट खिलाने में। तो आप ह्यूमन वाले टैबलेट जो तीन एम जी के आते हैं, जैसे वर्मेक थ्री आता है, वर्मेक सिक्स आता है, वर्मेक ट्वेल्व आता है, उनको अकॉर्डिंगली आप यूज कर सकते हैं। और अगर आप ओरल भी टैबलेट दे रहे हैं तो आपको वीकली देना होगा, तीन से चार हफ्ते तक आपको देना चाहिए। ये तो हो गया कि सबसे सस्ता उपाय क्या है। इसके साथ साथ आपको एंटी एलर्जिक मेडिसिन देनी होगी, क्योंकि इसमें ईचिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो एंटी एलर्जिक के रूप में आप हाइड्रोक्सीजिन यूज़ कर सकते हैं, आप चाहें तो मॉन्टेलुकास्ट यूज कर सकते हैं, आप फेक्सोफेनाडीन यूज कर सकते हैं। तमाम तरह के एंटी एलर्जिक मेडिसिन है जो रिकमेंडेड डोज पे यूज़ किया जा सकता है। इसके साथ साथ आपको हेयर रिग्रोथ फास्ट कराना है तो जो स्किन को प्रमोट करने वाले या स्किन हेल्थ को मेंटेन करने वाली जो दवाएं हैं, जैसे ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स हो गया, या तमाम तरह की आजकल सिरप्स अवेलेबल हैं जो स्किन हेल्थ के लिए आती हैं, इम्यूनिटी के लिए आती हैं, स्किन इम्यूनिटी के लिए आती हैं, उनका एड ऑन आप कर लेंगे तो क्विकर रिकवरी होगा और स्मूथ रिकवरी होगा। आजकल इसको अगर आपको नहीं अडॉप्ट करना है तो दूसरी जो दवा है जो sarcoptic mange को ट्रीट करने के लिए होती है वो Doramectin है। Doramectin का बेनिफिट ये है कि ये इंट्रामस्कुलर भी लगाया जा सकता है और जो Doramectin है ये 400 माइक्रोग्राम पर के जी वेट से देना होता है और इसे भी वीकली आपको रिपीट करना होता है या आठ से दस दिन में कुछ लोग एक बार रिपीट इसे करते हैं और तीन से चार शॉट इसका भी आपको लगाना पड़ता है Doramectin से अगर इलाज करना है आपको। Doramectin जो वायल्स होती हैं बड़ी स्पेशल होती हैं, ये थोड़ा कॉस्टली होता है। इनकी वायल्स जो होती हैं ब्राउन वायल होती हैं और, और गार्डेड होती हैं, कवर लग के आता है, जैसा कि आप इसमें देख रहे हैं फोटोग्राफ्स में। जो एडवांटो है इसके अंदर ये Doramectin है, ये चारों तरफ से एक प्लास्टिक की कवरिंग रहती है ताकि लाइट से प्रोटेक्टेड रहे, अदरवाइज Doramectin डिस्ट्रॉय हो जाता। तो कोई ऐसी कंपनी है जो प्लेन वायल में बना रही है उसकी रिलायबिलिटी नहीं है, वो डिपेंडेबल नहीं है। तो आप ये एडवांटो यूज़ कर सकते हैं या आप डेक्टोमैस यूज कर सकते हैं जो वेल ट्रस्टेड है। तो Doramectin आप अल्टरनेट में यूज कर सकते हैं, वहाँ जहाँ आप सब कट नहीं लगा पा रहे हैं, इंट्रामस्कुलर लगाना है, वहाँ पे आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं।
Scabies की जो समस्या है ये cats में ज़्यादा सीरियस होती है और feline scabies बहुत सीरियस रूप में cats को अफेक्ट करता है। ज़्यादा मोस्टली डॉग से ज़्यादा इंसिडेंसेस cats में हैं। तो cats में लोग Doramectin और Ivermectin अवॉइड करते हैं। तो cats में अगर आपको Scabies है या feline scabies आपको मिलता है, sarcoptic mange मिलता है, तो उसके ट्रीटमेंट के लिए बेस्ट माना जाता है कि आप Selamectin सेलेक्ट करें। Selamectin actually spot on preparation में आता है, कई नाम से आता है, dogs के लिए भी आता है और cats के लिए भी आता है। जो cats के लिए प्रिपरेशन होता है वो सिक्स परसेंट होता है, यानी sixty M G per M L उसमें रहता है। तो हमेशा ध्यान दें कि अगर आप Selamectin स्पॉट ऑन यूज कर रहे हैं तो कैट में कैट वाला यूज करें, डॉग वाला यूज़ ना करें, क्योंकि जो डॉग का Selamectin होता है वो ट्वेल्व परसेंट में आता है, लेकिन इंडिया की जो कंपनियां हैं वो सिर्फ सिक्स परसेंट बनाती हैं, यानी sixty M G per M L रहता है। और इसका जो डोज रेट है वो छः से बारह M G per K G body weight के हिसाब से देना होता है। तो अलग-अलग बॉडी वेट के अनुसार से स्पॉट ऑन बनाए जाते हैं। अगर आप देखेंगे तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एम एल का, वन एम एल का, टू एम एल का स्पॉट ऑन सिक्स परसेंट वाला है। रिवोल्यूशन की बात करें जो फाइजर कंपनी बनाती है, ये कैट के लिए अलग बनाती है और कलर कोड देती है, तो कैट के लिए इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। डॉग वाले में इनका ट्वेल्व परसेंट रहता है। तो इसका रिपीटिशन जो है Selamectin का वो वन मंथ के बाद करना होता है। ये थोड़ा कॉस्टली है, Doramectin से भी ये कॉस्टली आपको पड़ेगा, बट इसको आपको बार-बार रिपीट करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे Doramectin और Ivermectin को आपको हर हफ्ते रिपीट करना है, लेकिन Selamectin अगर आप यूज करते हैं तो नीड हो तो एक महीने के बाद दोबारा रिपीट करना पड़ता है, अदरवाइज़ वन स्पॉट ही काफ़ी होता है। और इसका एप्लीकेशन भी इजी है, क्योंकि इसको जस्ट आपको नेक के ऊपर यानी दोनों शोल्डर ब्लेड्स के बीच में एक स्पॉट पे पूरी की पूरी जो दवाई है उसको डाल देनी होती है। तो लगाना आसान है, ऑनर फ्रेंडली है, आपको इंजेक्शन नहीं करना है, खुद ऑनर भी इसको यूज कर सकते हैं। और ये दवाई उतनी ही काम करती है जितनी कि Doramectin और Ivermectin करती है। इससे भी अगर आप एडवांस में जाएंगे तो आजकल एक नई ग्रुप आ गया है, वो आइसोक्साजोलिन है। और आइसोक्साजोलिन में तीन तरह के साल्ट अभी इंडिया में अवेलेबल हैं। एक फ्लुरालेनर है, दूसरा सेरोलेनर है और तीसरा अफेक्सोलेनर है।
तो इसमें अगर आप देखें तो फ्लूरालेनर जो Bravecto के नाम से आता है, ये च्यूएबल टैबलेट में इंडिया में अवेलेबल है और इसका सिंगल डोज एनफ है किसी भी तरह के mange को और एक्टोपैरासाइट को ट्रीट करने के लिए। लेकिन ये कॉस्टली बहुत ज़्यादा है, दो हज़ार रुपये के लगभग एक टैबलेट आती है। तो आपको देखना है कि ऑनर अफोर्ड कर सकता है या इसका बेनिफिट क्या है। अगर बहुत ही ज़्यादा फ्यूरियस टाइप का डॉग है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये च्यूएबल होता है तो इसमें फ्लेवर है, इसमें बीफ फ्लेवर है Bravecto में, तो डॉग बड़े आसानी से खा लेता है। और ये बॉडी के अंदर थ्री मंथ्स तक रहता है, यानी कि तीन महीने तक आपको इसको रिपीट नहीं करना है। अलग अलग बॉडी वेट के लिए अलग अलग डोज आता है। अगर एग्जैक्ट डोज की बात करें तो इसका जो डोज रेट है पच्चीस से छप्पन M G, fifty six M G, twenty five to fifty six M G per K G body weight होता है। आप देखेंगे तो ये टू फिफ्टी एम जी से लेकर के वन ट्वेंटी फाइव एम जी का भी है, टू फिफ्टी का है, फाइव हंड्रेड एम जी का है, वन थाउजेंड एम जी का है, फोर्टीन हंड्रेड एम जी का है। अलग अलग बॉडी वेट के लिए यानी कि इसको डिवाइड करके रखा है और अकॉर्डिंगली उसको एक टैबलेट खिलाना होता है। और अगर आपको ज़रूरत पड़े तो थ्री मंथ के बाद रिपीट करना है। इसी तरह से दूसरा ड्रग जो है इसी ग्रुप का वो सेरोलेनर है, Simparica के नाम से आता है। और Simparica का जो डोज रेट है वो two to four M G per K G body weight है, यानी दो से चार M G per K G body weight से देना है। ये भी च्यूएबल टैबलेट है, ये लीवर फ्लेवर में आता है, तो इसको भी डॉग बड़े आसानी से खा लेता है। इसका जो रिपीटिशन है वो थर्टी फाइव डेज़ में करना होता है। तो सिंगल शॉट जैसे Bravecto एनफ है, अगर माइट किसी भी तरह से थर्टी फाइव डेज़ के बाद भी बॉडी में रहता है तो इसको रिपीट आपको करना पड़ेगा। ये भी कॉस्टली है, सात सौ से आठ सौ रुपये का एम आर पी है इस टैबलेट का। और आपको दो टैबलेट देना पड़ सकता है sarcoptic mange के ट्रीटमेंट के लिए। अफेक्सोलेनर पंद्रह दिन में रिपीट करना होता है तो उस वो यहाँ पे सूट नहीं करता है, उसकी ज़रूरत नहीं है। तो इन दोनों ड्रग में से आप किसी एक का सिलेक्शन कर सकते हैं। आजकल आप देखेंगे तो जो जोएटिस कंपनी है वो एडवांस में इसका जो प्रिपरेशन है, रिवोल्यूशन जो है, उसके साथ में सेरोलेनर का कॉम्बिनेशन स्पॉटन में लेके आई है। तो आप उस स्पॉटन को भी यूज़ कर सकते हैं स्पेशली cats के लिए, जिसमें Selamectin के साथ कॉम्बिनेशन में सेरोलेनर है, जो Simparica का कॉम्पोजिशन है, तो उसका भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं और स्पॉटन, और वो बहुत ही बढ़िया कारगर होता है।
एक और मेडिसिन है जिसे मॉक्सीडेक्टिन कहते हैं। इसके इंजेक्टेबल फॉर्म भी इंडिया में अवेलेबल है, लेकिन इंजेक्शन आपको कभी भी यूज़ नहीं करना चाहिए। ये डॉग के लिए सबक्यूटेनियस इंजेक्शन के बाद भी सूटेबल नहीं है। 50% डॉग में सीरियस एलर्जिक रिएक्शन होता है, जो मेरा अपना एक्सपीरियंस है, इसलिए इस ड्रग का इस्तेमाल आप ना करें। इसको अगर इस्तेमाल करना है तो स्पॉटन के फॉर्म में करना है, और स्पॉटन में इसके कम्बिनेशंस आते हैं, वो टिक्स एंड फ्लीज के लिए आते हैं। अगले वीडियो में उसकी चर्चा हम लोग करेंगे। तो इसका इंजेक्शन आपको डॉग में यूज़ नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आप देते हैं तो आप तैयार रहें कि उसको एलर्जिक रिएक्शंस होंगे और फिर आपको मैनेज करना होगा। इसी तरह से कुछ मार्केट में लोशंस आते हैं जो ह्यूमन के लिए यूज़ किए जाते हैं, जैसे परमेथ्रीन का जो ऑइंटमेंट आता है या परमिथ्रीन का जो लोशन आता है, उसका अगर लोकल छोटे से जगह पे डॉग्स में Scabies के स्पॉट्स हैं तो उस पर इस्तेमाल किया जा सकता है। इसी तरह से स्कैबियल लोशन आप लोग बड़ा फेमस है, जानते होंगे, जिसमें बेंजीन हेक्साक्लोराइड और सेट्रीमाइड रहता है। इसका भी इस्तेमाल आप डॉग्स में लोकल एप्लीकेशन के लिए कर सकते हैं। लेकिन बेंजीन हेक्साक्लोराइड और परमेथ्रिन दोनों ही cats के लिए कंट्राइंडिकेटेड है, तो गलती से भी कैट में इन दोनों सॉल्ट का रिकमेंडेशन ना करें, उसका लोशन का रिकमेंडेशन ना करें, अदरवाइज सीरियस उसके साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं। तो cats में इनका इस्तेमाल नहीं करना है। तो मुझे लगता है कि दोस्तों ये जो ड्रग अवेलेबल है इनका आप इस्तेमाल करें। साथ ही साथ आप जिस भी जो बेडिंग्स है एनिमल की, क्योंकि ये जो माइट होती है, Scabies माइट होती है, वो बेडिंग में रिसाइड करती है, तो बेडिंग्स हो गया या कैट का बास्केट है, तो सब कुछ या तो उसमें स्टरलाइजर यूज़ करें या उनको गर्म कपड़े गर्म पानी के अंदर डाल दें, तो या जहाँ पे रहता है डॉग उस सारे चीज़ों को गर्म पानी से धुल दें, तो फिर रिकरेंस होने के चांसेस कम हो जाते हैं। मेडिसिन में से किसी भी एक प्रोटोकॉल को फॉलो करके आप sarcoptic mange से एनिमल को ट्रीट कर सकते हैं।
तो दोस्तों, मेरे साथ बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you, धन्यवाद, नमस्कार।